नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल anokhe upaye में। दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो anokhe upaye चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे पहले हमारा वीडियो देखने के लिए बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें। शिशु का रात में रोना और जागना सामान्य है, परंतु कुछ ऐसे उपाय भी हैं जिनसे आप शिशु को फिर से जल्दी सुला सकती हैं। आइए जानते हैं इसके बारे में। नंबर एक, जहां पर आप सोती हैं उस कमरे की लाइट हमेशा डिम रखें, क्योंकि ज़्यादा उजाला होने पर शिशु दोबारा जल्दी नहीं सोएगा। नंबर दो, शिशु जब भी रोए या सोने का समय हो तो उसे बेड पर ही अपने पास लेटाकर थपथपाएं। अगर वह तब भी चुप ना हो तो उसके बाद ही उसे गोद में लें। शिशु हमेशा कंफर्ट ढूंढते हैं। यदि उन्हें आपकी गोद की आदत हो गई तो आपकी मुसीबत बढ़ सकती है। नंबर तीन, यदि शिशु रात में उठ जाता है तो उसके साथ खेलें नहीं, इससे उसकी नींद उड़ जाएगी और आपकी परेशानी बढ़ जाएगी। नंबर चार, यदि शिशु रो रहा है तो उसका डायपर अवश्य चेक करें, आवश्यकता होने पर डायपर बदलें। नंबर पाँच, जहां पर आप सोती हैं वह बेड साफ सुथरा और सुव्यवस्थित होना चाहिए। कपड़े, खिलौने या अन्य कोई भी वस्तु सोने से पहले बेड से हटा दें। ध्यान रहे कि शिशु के नीचे कोई भी वस्तु ना रहे। नंबर छः, पूरी रात एक ही स्तन से स्तनपान ना कराएं। ऐसा करने से आपके दूसरे स्तन में समस्या बढ़ सकती है और कम दूध आने की वजह से शिशु भी चिड़चिड़ा महसूस करेगा। नंबर सात, यदि संभव हो तो बैठकर ही स्तनपान कराएं, क्योंकि सोते हुए स्तनपान कराने से शिशु के मुंह में हवा चली जाती है, जिससे उसे गैस की समस्या हो सकती है और वह दूध को मुंह से निकाल सकता है। नंबर आठ, स्तनपान के बाद शिशु को डकार अवश्य दिलवाएं। यदि ऐसा नहीं किया तो शिशु बेचैन रहेगा, रोएगा और सो नहीं पाएगा। तो दोस्तों, ये थी वो कुछ बातें जिन्हें अगर शिशु रात में रोए तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारे ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। नमस्कार।